Pancakes.
चाय का वक्त है और मम्मी पिग सबको सरप्राइज देने वाली हैं।
आज है पैनकेक्स का दिन।
Pancakes yummy! अरे वाह,
<laughs> मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है।
सबको पैनकेक्स बहुत पसंद हैं।
मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ, ये मुझ पर छोड़ दो।
पक्का ना डैडी पिग? पिछली बार पैनकेक जमीन पर गिराने से आप जरा चिड़चिड़े हो गए थे।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉब्लम थी।
<laughs> मम्मी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं?
तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो। पहले मैं बाउल में सूखा आटा डालूंगी।
ओह।
अब मैं अंडा डालूंगी। अब दूध, फिर सबको हिलाऊंगी।
मम्मी, क्या मैं कर सकती हूँ?
हाँ जरूर पेपा।
पेपा को ये करने में बहुत मजा आ रहा है। जॉर्ज भी उसका साथ दे रहा है।
नहीं जॉर्ज, ऐसे मत करो। <laughs>
अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना। मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो।
मम्मी पिग अब पैनकेक को पलटेंगी।
वाह!
उसे थोड़ा और ऊपर उछाल सकती हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे ना, तब हमें सिखाना डैडी पिग।
मम्मी पिग ने जॉर्ज के पैनकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला। यम्मी! ये पैनकेक पेपा के लिए है।
वाह!
<laughs>
तुम इसे और ऊपर उछाल सकती हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे तब मुझे दिखाने का चांस तुम्हें मिलेगा daddy pig.
Syrup please. Mmm, yummy! <laughs>
ये पैनकेक मम्मी पिग के लिए है।
Hooray!
तुम अब भी उन्हें ज्यादा ऊंचा नहीं उछाल रही मम्मी पिग।
अगला पैनकेक आपका ही है डैडी पिग, तो अब आप ही करके बताइए। उम, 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 बहुत यम्मी है।
<laughs> अब सबकी नजर मुझ पर हो। एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में ऊपर उछालना होता है। एक, दो और तीन।
<gasps>
बुद्धू डैडी।
ओह, मैंने कुछ ज्यादा ही ऊपर उछाल दिया।
<laughs> अब क्या करें, ये तो आखिरी पैनकेक था।
इसे नीचे लाना बहुत ही आसान है।
ओफो, डैडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुंच पा रहे।
आप फिक्र मत करो डैडी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ। चलो ऊपर चले बच्चों।
मम्मी पिग क्या प्लान बना रही हैं?
तीन की गिनती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है, ठीक है? एक, दो, तीन, कूदो।
ये सब कर क्या रहे हैं?
काम हो गया। अब डैडी पिग को उनका पैनकेक मिल गया।
डैडी के सिर पर पैनकेक है।
ओह, <laughs> आपके पैनकेक पर सिरप डैडी पिग।
ठीक है, डालो। एक, दो और तीन। हम्म, Yummy pancake.
बुद्धू डैडी। मम्मी पिग का बर्थडे।
आज मम्मी पिग का बर्थडे है। डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए ब्रेकफास्ट बनाया है।
Happy birthday mummy pig.
Peppa और जॉर्ज ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे कार्ड बनाया है।
Happy birthday mummy.
ओह, ये कितना प्यारा बर्थडे सरप्राइज है।
और भी बहुत सारे सरप्राइजेस मिलेंगे। अपने बर्थडे के ब्रेकफास्ट का मजा ले लो, आराम से खाओ। <laughs>
हम्म, यम्मी।
जल्दी करो, हमें बाकी सारी तैयारी करनी है।
डैडी पिग ने मम्मी पिग के लिए बर्थडे केक बनाया है।
अब हमें सिर्फ कैंडल्स लगाने हैं। एक, दो।
मैं आ रही हूँ।
मम्मी पिग ने अपना बर्थडे ब्रेकफास्ट खत्म कर लिया।
मम्मी आ रही है।
ओह नहीं, हम अभी तैयार नहीं हैं। आ, कौन है?
मैं हूँ मम्मी, क्या मैं अंदर आऊँ?
नहीं नहीं।
यहाँ पर कुछ सीक्रेट चल रहा है क्या?
आ, नहीं, कुछ भी तो नहीं, लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकती।
अच्छा। <laughs>
मम्मी पिग, तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यों नहीं जाती?
हाँ, ये अच्छा है।
वैसे भी तुम्हारा बर्थडे है।
ठीक है पेपा, मुझे पता है सोफा कहाँ रखा है।
<laughs> ये लो एक अच्छा सा magazine और प्यारा सा म्यूजिक सुनो।
Thank you Peppa. Thank you Peppa.
<laughs>
<laughs> हमें उतनी कैंडल्स चाहिए जितनी मम्मी की उम्र है।
एक, दो, तीन।
ओ नहीं, हमारे पास उतनी कैंडल्स नहीं है।
डैडी, मम्मी कितने साल की है?
मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ।
वाह, बहुत बड़ी है।
हो हो हो, मुझे लगता है तीन कैंडल्स काफी हो जाएंगी।
मम्मी पिग का बर्थडे केक तैयार है।
हुर्रे! <laughs>
हमें और कुछ नहीं, बस अब हॉल की सजावट करनी है।
ओह,
हेलो मम्मी।
ओह, आ गए तुम लोग। मैं थोड़ी बोर हो रही थी।
मम्मी, क्या आप गार्डन में एक वॉक लेना चाहेंगी?
<laughs> क्या मेरे पास और कोई रास्ता है?
नहीं। <laughs> बाय बाय मम्मी, अच्छा सा वॉक लेना। हम आपको जल्दी बुला लेंगे, ठीक है?
मैं तो भूल ही गई थी कि बर्थडे पर कितना काम करना पड़ता है।
डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज हॉल को सजा रहे हैं।
<laughs> मजा आ रहा है।
दादा और दादी पिग मम्मी पिग का बर्थडे मनाने आए हैं। Happy birthday mummy pig.
क्या तुम अंदर नहीं आ रही?
ओह, मैं अभी अंदर नहीं आ सकती। डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज मेरे बर्थडे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे हैं।
ओह, अच्छी बात है, बाद में मिलते हैं।
बाय।
<laughs> मम्मी, क्या अब आप अंदर आना चाहोगी?
हाँ, बिल्कुल आऊंगी।
आंखें बंद करो। अपनी आंखें बंद ही रखो मम्मी। <laughs>
एक, दो, तीन, अपनी आंखें खोलो।
Happy birthday
Happy birthday
Mummy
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 pig.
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 <laughs>
कितना प्यारा सरप्राइज है ये।
चलो अब कैंडल्स बुझाओ और विश मांगो।
<laughs> मम्मी मम्मी अपना गिफ्ट खोलो। गेस करो इसमें क्या है?
मुझे नहीं पता।
तो खोलो और देखो।
ये तो बहुत ही खूबसूरत ड्रेस है।
वाह!
आह, आप खूबसूरत हो मम्मी।
अब इसे पहनकर किसी अच्छी जगह पर जाना चाहिए।
ये क्या है?
दो टिकट्स आज रात के फिल्म की, चलो चलें।
Thank you.
Mummy pig को फिल्म देखना पसंद है। मैं और दादी पिग बच्चों को घर पर संभाल लेंगे।
हुर्रे!
कितना अच्छा बर्थडे है। लगता है मैं दुनिया की सबसे लकी मम्मी हूँ।
और खूबसूरत भी।
<laughs>
<laughs>
Treasure hunt.
दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रहे हैं। दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही हैं। दादा पिग बगीचे में ट्रेजर को छुपाने के लिए जगह खोद रहे हैं।
दादा पिग, आपका काम हो गया? पेपा और जॉर्ज आते ही होंगे।
हो, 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 परेशान होने की जरूरत नहीं दादी पिग। पेपा और उसका परिवार आ गया है।
जल्दी करो दादा पिग, वो आ गए।
ओह, बस हो ही गया।
<laughs>
दादा पिग ने बिल्कुल वक्त पर काम खत्म कर दिया।
दादी पिग, हम आ गए। दादी जी।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों।
दादा पिग। दादाजी।
ओह, कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों?
पेपा, जॉर्ज, तुम्हारे लिए ट्रेजर हंट बनाया है।
बगीचे में ही कहीं छुपा हुआ है खजाना।
वाह, खजाना! कहाँ है वो?
ओह, वो तो तुम्हें ढूंढना होगा।
ये रहा खजाने तक जाने का नक्शा।
और जॉर्ज मेरा पायरेट हैट पहन सकता है। ओह हेलो कैप्टन जॉर्ज।
<laughs> ये मैप थोड़ा मुश्किल है। डैडी आप मदद कीजिए।
क्यों नहीं पेपा, मुझे मैप पढ़ना आता है। ए, ये थोड़ा मुश्किल है।
ओह डैडी पिग, आपने नक्शा उल्टा पकड़ा है। <laughs>
अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था।
ये आसान है। लाल क्रॉस दिखाता है खजाना कहाँ है।
लेकिन गार्डन में वो दो सेब के पेड़ कहाँ हैं?
हम्म, मुझे नहीं पता।
तुम्हें मदद चाहिए?
हाँ प्लीज।
पहला क्लू बोतल में है, लेकिन बोतल कहाँ है?
मुझे दिख गई। <laughs>
पेपा ने पहला क्लू ढूंढ लिया है। बॉटल में मैसेज है।
देखिए, ये रही बॉटल।
शाबाश पेपा, देखते हैं मैसेज में क्या लिखा है। ओह, ये तो एक पायरेट का मैसेज है।
मम्मी, क्या आप मैसेज पढ़ सकती हैं?
हम्म, इस समुद्री डाकू की राइटिंग बहुत ही खराब है।
नहीं नहीं, पायरेट की लिखावट बहुत अच्छी है।
नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ।
पायरेट ने लिखा है, निशानों का पीछा करो।
निशान का पीछा करो।
जॉर्ज को दूसरा क्लू मिला है, कुछ एरोस के निशान जो लकड़ियों से बने हैं।
देखो, वो उस तरफ जा रहे हैं।
पेपा और जॉर्ज एरोस का पीछा कर रहे हैं।
देखो जॉर्ज, एक चाबी।
पेपा को अगला क्लू मिला है, एक चाबी।
बहुत अच्छे पेपा, अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ढूंढना है जो इससे खुलेगा।
लेकिन यहाँ और कोई क्लू नहीं है।
तुम्हें नक्शे को ठीक से देखना चाहिए। देखो पेपा, नक्शे में दो सेब के पेड़ भी हैं।
यहाँ एक सेब का पेड़ है और ये रहा दूसरा सेब का पेड़। इसका मतलब खजाना यहाँ है।
तो चलो देखते हैं। ओ नहीं, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। जरा रुको, यहाँ पर कुछ है।
वाह, खजाना!
शाबाश, बहुत अच्छे।
<laughs> मेरे पास इसकी चाबी है।
वाह, यकीन नहीं होता, सोने के सिक्के, ये तो बहुत कीमती होंगे।
हाँ, उससे भी ज्यादा। ये सोने के सिक्के नहीं हैं, ये तो चॉकलेट के सिक्के हैं।
और यहाँ सबके लिए चॉकलेट के सिक्के हैं।
पेपा और जॉर्ज को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं। सभी को चॉकलेट के सिक्के पसंद हैं।
दादी, दादा, ये सबसे अच्छे खजाने की खोज थी। <laughs> New shoes.
Peppa और जॉर्ज गार्डन में खेल रहे हैं।
पेपा, तुम्हारे जूते कहाँ हैं?
ओह, वो खो गए।
मुझे लगता है हम उन्हें ढूंढ सकते हैं। शायद हमें गार्डन में ढूंढना चाहिए।
हाँ।
सब पेपा के जूते ढूंढ रहे हैं। मम्मी पिग फूलों में ढूंढ रही है। पेपा के जूते वहां नहीं हैं।
ओह।
डैडी पिग व्हील बैरो में ढूंढ रहे हैं। पेपा के जूते वहां भी नहीं हैं।
ओह।
पेपा और जॉर्ज गमलों में ढूंढ रहे हैं। पेपा के जूते वहां भी नहीं हैं।
ओह।
हमने सब जगह देखा, लेकिन पेपा के जूते कहीं नहीं मिले।
पेपा के जूते खो गए।
अब मेरे पास पहनने के लिए कोई जूते नहीं हैं।
बेचारी पेपा, तुम्हारे जूते पुराने हो गए थे। हम नए जूते ले आएंगे।
क्या मेरे नए जूते लाल होंगे मम्मी?
बिल्कुल लाल होंगे।
जॉर्ज, मैं नए लाल जूते लेने जा रही हूँ।
मम्मी पिग और पेपा मिस रैबिट्स की जूतों की दुकान में हैं।
Hello miss Rabbit.
Hello mummy pig.
हमें पेपा के लिए नए जूते खरीदने हैं प्लीज।
लाल जूते।
जरूर, हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं पेपा।
लाल जूते प्लीज।
बिल्कुल, लाल जूते।
वाह, नए लाल जूते। <laughs>
जॉर्ज और डैडी पिग ड्रॉट्स खेल रहे हैं।
ओह, शाबाश जॉर्ज।
डैडी डैडी <laughs> मेरे नए जूते देखिए, ये लाल हैं।
ओ हाँ, ये लाल हैं।
मम्मी, आपको अच्छे लगे मेरे नए जूते?
हाँ पेपा, इनमें तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो।
जॉर्ज, तुम्हें मेरे नए जूते अच्छे लगे?
सबको पेपा के नए जूते अच्छे लगे।
मुझे अपने नए जूते इतने अच्छे लगे हैं कि मैं उन्हें कभी कभी नहीं उतारूंगी। <laughs>
ये नहाने का समय है। पेपा ने नहाते हुए भी अपने नए जूते नहीं उतारे हैं। पेपा ने अपना पैजामास पहन लिया, लेकिन उसने अभी भी अपने नए जूते पहन रखे हैं। पेपा बिस्तर में भी अपने नए जूते पहनना चाहती है।
पेपा, क्या तुम पक्का अपने जूते नहीं उतारना चाहती?
मैं अपने नए जूते कभी नहीं उतारूंगी मम्मी।
ठीक है, गुड नाइट पेपा और George।
<laughs> Good night mummy, good night daddy.
Good night मेरे छोटे बच्चों।
पूरी रात बारिश होती रही और अब गार्डन बहुत गीला है। मम्मी पिग ने अपने बूट्स पहने हैं, डैडी पिग ने भी अपने बूट्स पहने हैं, जॉर्ज ने भी अपने बूट्स पहने हैं। पेपा ने अभी तक अपने नए लाल जूते पहन रखे हैं। जॉर्ज गीली घास में खेल रहा है। ओह डियर, पेपा को गीली घास में खेलना अच्छा लगता है, लेकिन वो अपने नए जूते गीले नहीं करना चाहती।
मैं गीली घास में नहीं खेल सकती जॉर्ज।
जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढों में कूदना पसंद है। पेपा को गड्ढों में कूदना पसंद है, लेकिन वो अपने नए जूते मिट्टी में गीले नहीं करना चाहती।
ओह।
मम्मी और डैडी को मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। सबको मिट्टी के गड्ढों में कूदना अच्छा लगता है। ये पेपा कहां जा रही है? पेपा अपने बूट्स पहन रही है।
अगर मिट्टी के गड्ढों में कूदना है तो तुम्हें बूट्स पहनने चाहिए।
Flying a kite.
ये चमकता हुआ एक सुनहरा दिन है। पेपा और उसका परिवार पार्क में है। वो एक पतंग उड़ाने वाले हैं। पहले जॉर्ज पतंग उड़ाएगा। जॉर्ज बहुत तेज दौड़ता है, लेकिन उसकी पतंग नहीं उड़ती।
जॉर्ज, तुम सब गलत कर रहे हो। तुम बहुत तेज नहीं दौड़े। अब मेरी बारी है।
पेपा बहुत तेज दौड़ती है, लेकिन पतंग अभी भी नहीं उड़ी।
बाहर हवा नहीं है तो पतंग नहीं उड़ेगी, चाहे तुम कितना भी तेज दौड़ लो।
ओह,
जब तक थोड़ी हवा ना चले हम सबको इंतजार करना होगा।
ओह, देखो, हवा चल रही है।
अब जबकि हवा चल रही है तो पतंग उड़ सकती है। अब हवा काफी तेज है। अब हवा कुछ ज्यादा ही तेज है।
जॉर्ज! शुक्रिया डैडी।
डैडी पिग पतंग उड़ाते हैं।
हुर्रे! और ऊपर, और ऊपर।
डैडी पिग बहुत अच्छी पतंग उड़ाते हैं।
वाह!
हाँ, मैं इन चीजों में थोड़ा माहिर हूँ।
उन पेड़ों से बचो, तुम्हारी पतंग उनमें फंस सकती है।
चिंता मत करो, मुझे मालूम है क्या करना है।
ओह डियर, डैडी पिग की पतंग एक पेड़ में अटक गई।
ओह नहीं। ओह
ओह,
चिंता मत करो जॉर्ज, डैडी पतंग को नीचे उतार लेंगे।
हुर्रे!
आ, हाँ, ध्यान से, वहां एक बड़ा मिट्टी का गड्ढा है।
पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढे में कूदना अच्छा लगता है।
हम गड्ढे में कूद सकते हैं? प्लीज?
मैं नहीं चाहती तुम मिट्टी में गंदे हो जाओ।
ओह,
पीछे रहो बच्चों,
जरा ध्यान से डैडी पिग।
मैं जानता हूं मैं क्या कर रहा हूं।
जरा ध्यान से।
बस थोड़ा सा और डैडी।
डैडी पिग, तुम इस टहनी से काफी ज्यादा भारी हो।
रहने दो, मैं जानता हूं मैं इसे कितना भारी हूं। Yeah.
Hurray!
Daddy pig ने पतंग को उतार लिया।
ओह!
ओह डियर, सबके सब मिट्टी में सन गए।
ये तो सिर्फ मिट्टी है।
अच्छा हुआ डैडी पिग को कोई चोट नहीं आई और पतंग पेड़ से निकल आई।
हुर्रे! मम्मी, अब हम गंदे हो गए हैं तो क्या हम मिट्टी में कूद सकते हैं?
हाँ ठीक तो है, अब तुम इससे ज्यादा गंदे तो हो नहीं सकते। और मुझे लगता है धुलाई का काम डैडी करने वाले हैं।
ओह।
पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढे में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। मम्मी और डैडी को मिट्टी के गड्ढे में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। सभी को गड्ढों में कूदना अच्छा लगता है। गड्ढों में ऊपर नीचे कूदने में उतना ही मजा है जितना पतंग उड़ाने में।
Daddy loses his glasses.
Daddy pig चश्मा पहनते हैं। उन्हें साफ देखने के लिए चश्मा पहनना पड़ता है। जब डैडी पिग चश्मा पहनते हैं तो उन्हें सब कुछ साफ दिखता है, लेकिन जब डैडी पिग चश्मा उतार देते हैं तो उन्हें चीजें साफ नहीं दिखती हैं। सब कुछ हल्का और धुंधला दिखता है। इसलिए यह बहुत जरूरी है कि डैडी पिग को पता हो कि उनका चश्मा कहां है।
हम्म।
कभी कभी डैडी पिग अपना चश्मा खो देते हैं।
पेपा, जॉर्ज, क्या तुमने डैडी पिग का चश्मा देखा है? उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा।
नहीं मम्मी।
पेपा और जॉर्ज नहीं जानते कि डैडी पिग का चश्मा कहां है।
ओह डियर, डैडी पिग उसके बिना कुछ नहीं देख पाते और फिर वो चिड़चिड़े हो जाते हैं।
बिना अपना चश्मा पहने डैडी पिग अपना अखबार नहीं पढ़ सकते।
ये बहुत अजीब है, मैं कुछ नहीं देख सकता। किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा।
क्या आपको याद है आपने उन्हें आखिरी बार कहाँ रखा था?
जब मैं वो नहीं पहनता तो हमेशा उसे अपनी जेब में रखता हूँ, लेकिन अब वो वहां नहीं है।
डैडी, क्या हम चश्मा ढूंढने में आपकी मदद करें?
अच्छा आइडिया है। अगर उसे ढूंढ लोगी तो डैडी चिड़चिड़ाना बंद कर देंगे।
मैं चिड़चिड़ा नहीं रहा हूँ।
<laughs>
पेपा और जॉर्ज डैडी का चश्मा ढूंढ रहे हैं। पेपा अखबार के नीचे देखती है, लेकिन डैडी पिग का चश्मा वहां नहीं है।
ओह,
जॉर्ज टीवी के ऊपर देखता है, लेकिन डैडी पिग का चश्मा वहां भी नहीं है।
ओह, चलो ऊपर मम्मी डैडी के बेडरूम में देखते हैं।
पेपा और जॉर्ज मम्मी और डैडी पिग के बेडरूम में ढूंढ रहे हैं।
जॉर्ज, ध्यान से किसी चीज से टकरा मत जाना। <laughs> ये कोई मजाक नहीं है।
पेपा तकिए के नीचे देखती है, लेकिन डैडी पिग का चश्मा वहां भी नहीं है।
ओह,
जॉर्ज डैडी के स्लीपर्स में देखता है, लेकिन चश्मा वहां भी नहीं है।
<laughs> चलो बाथरूम में देखते हैं। <laughs>
पेपा और जॉर्ज बाथरूम में ढूंढ रहे हैं। चश्मा टब में नहीं है।
ओह,
चश्मा टॉयलेट में भी नहीं है।
ओह, हाँ, ये बहुत मुश्किल है।
पेपा और जॉर्ज को डैडी पिग का चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है।
हमने सब जगह देखा, लेकिन हमें डैडी का चश्मा नहीं मिला।
ओह डियर, अब हम क्या करें?
लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा। अगर मैं धीरे चलूंगा तो मैं चीजों से नहीं टकराऊंगा।
ये यहाँ है, डैडी का चश्मा।
डैडी पिग, आप तब से उसी पर बैठे हुए थे।
ओह,
<laughs> आप भी ना डैडी।
पता नहीं ये यहां कैसे पहुंचा।
<laughs> मैं जानती हूँ कैसे। <laughs>
<laughs>
आप थोड़े भुलक्कड़ तो हैं डैडी पिग, लेकिन अब आप चिड़चिड़े तो नहीं हैं।
मैं चिड़चिड़ा नहीं रहा था। <laughs>
Hide and seek.
Peppa और जॉर्ज लुका छिपी खेल रहे हैं। ये जॉर्ज के छुपने की बारी है। उसे जल्दी ही छुपने की कोई जगह ढूंढनी होगी, इससे पहले कि पेपा गिनती पूरी कर ले।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस।
जॉर्ज को बिल्कुल समय पर छुपने की एक जगह मिल गई है।
तैयार हो या नहीं? मैं आ रही हूँ।
पेपा को ढूंढना है कि जॉर्ज कहां छुपा है।
तुम्हें ढूंढ लिया।
पेपा ने जॉर्ज को ढूंढ लिया।
जॉर्ज, मैं तुम्हें आसानी से देख सकती थी।
अब पेपा की बारी है छुपने की।
एक, तीन।
मैं जॉर्ज की गिनने में मदद करूंगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। ठीक है जॉर्ज, अपनी आंखें खोलो।
जॉर्ज को ढूंढना है कि पेपा कहां छुपी है।
आओ।
पेपा मेज के नीचे नहीं छुपी है।
जॉर्ज, क्या तुमने ऊपर ढूंढने के बारे में सोचा है?
पेपा बिस्तर के नीचे नहीं है। वो कैसी अजीब सी आवाज थी? पेपा पर्दे के पीछे भी नहीं है। फिर से वही अजीब सी आवाज। वो क्या हो सकता है? जॉर्ज ने ढूंढ लिया कि पेपा कहां छुपी थी।
जॉर्ज ने मुझे ढूंढ लिया। अब डैडी के छुपने की बारी है।
मुझे लगता है जॉर्ज को एक और बारी मिलनी चाहिए।
लेकिन जॉर्ज को ठीक से छुपना नहीं आता।
मुझे यकीन है इस बार वो अच्छा खेलेगा। अपनी आंखें बंद करो और गिनती शुरू करो।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः,
ओह डियर, पेपा आसानी से जॉर्ज को ढूंढ लेगी।
जॉर्ज, यहां पर आ जाओ।
सात, आठ, नौ, दस। तैयार हो या नहीं? मैं आ रही हूँ। ओह, जॉर्ज मेज के नीचे नहीं छुपा है, लेकिन जॉर्ज तो हमेशा मेज के नीचे छुपता है।
क्या तुमने ऊपर ढूंढने के बारे में सोचा?
मैं जानती हूँ वो कहाँ है। जॉर्ज खिलौनों की टोकरी में है। ओह।
जॉर्ज खिलौनों की टोकरी में नहीं है। वो कहाँ हो सकता है? पेपा को जॉर्ज कहीं नहीं मिला।
डैडी, मुझे जॉर्ज कहीं नहीं मिला।
ओह डियर, मैं सोचता हूँ वो कहाँ हो सकता है। असल में मुझे लगता है इस न्यूज़पेपर में जॉर्ज के बारे में कुछ है।
<laughs> जॉर्ज, तुम्हें ढूंढ लिया।
ओह जॉर्ज, वो छुपने की अच्छी जगह थी।
जॉर्ज पूरा समय डैडी पिग के न्यूज़पेपर के पीछे छिपा रहा।
Muddy puddles.
आज बारिश हो रही है, इसलिए पेपा और जॉर्ज बाहर नहीं खेल सकते।
डैडी, बारिश रुक गई, अब हम बाहर खेलने जाएं?
<laughs> ठीक है, खेलो बाहर दोनों।
पेपा को पसंद है मिट्टी के गड्ढों में कूदना।
मुझे पसंद है मिट्टी के गड्ढे।
पेपा, अगर तुम्हें मिट्टी के गड्ढों में कूदना है तो अपने बूट्स पहनने चाहिए।
Sorry mummy.
George को भी पसंद है मिट्टी के गड्ढों में कूदना।
जॉर्ज, अगर तुम्हें मिट्टी के गड्ढों में कूदना है तो तुम्हें अपने बूट्स पहनने चाहिए।
पेपा अपने छोटे भाई जॉर्ज का ध्यान रखती है।
जॉर्ज, आओ कुछ और गड्ढे ढूंढे।
पेपा और जॉर्ज को खूब मजा आ रहा है। पेपा को मिला है एक छोटा गड्ढा। जॉर्ज को भी मिला है एक गड्ढा।
देखो जॉर्ज, कितना बड़ा गड्ढा है।
जॉर्ज बड़े गड्ढे में पहले कूदना चाहता है।
रुको जॉर्ज, पहले मैं देख लूं ये सुरक्षित है या नहीं। अच्छा है, ये तुम्हारे लिए सुरक्षित है। सॉरी जॉर्ज, ये बस मिट्टी ही तो है।
पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढे बहुत पसंद हैं।
आओ जॉर्ज, हम जाकर डैडी को बुलाते हैं।
अरे ये क्या?
डैडी डैडी, सोचो हम क्या कर रहे थे।
सोचने दो मुझे। तुम लोग टेलीविजन देख रहे थे क्या?
नहीं नहीं डैडी।
तुम अभी अभी नहाए हो?
<laughs> नहीं नहीं। <laughs>
ओह अच्छा, तुम मिट्टी के गड्ढों में खेल रहे थे।
हाँ हाँ डैडी, हम मिट्टी के गड्ढों में खेल रहे थे।
हो हो, और देखो क्या हाल किया है तुमने।
ओह।
कोई बात नहीं, मिट्टी ही तो है। चलो जल्दी से साफ कर दे वरना मम्मी नाराज होंगी।
डैडी, साफ होने के बाद आप और मम्मी हमारे साथ खेलेंगे ना?
हाँ, सब गार्डन में खेल सकते हैं।
पेपा और जॉर्ज ने अपने बूट पहन रखे हैं। मम्मी और डैडी ने भी अपने बूट पहन रखे हैं। पेपा को पसंद है मिट्टी के गड्ढों में कूदना। सबको पसंद है मिट्टी के गड्ढों में कूदना।
ओह डैडी पिग, देखो क्या हाल बनाया है आपने।
ये मिट्टी ही तो है।
हो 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 हो।
बाइसिकल।
आज शानदार धूप खिली है और पेपा और जॉर्ज अपनी साइकिलें चला रहे हैं।
कितना बढ़िया पंपकिन है डैडी पिग।
डैडी पिग को अपने पंपकिन पर नाज है।
मुझे बस पंपकिन ही उगाने आते हैं, शायद इसीलिए मुझे पंपकिन पाई से प्यार है।
जल्दी आओ जॉर्ज। डैनी, सूजी, रिबेका।
पेपा और उसके दोस्त डैनी डॉग, सूजी शीप और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साइकिलें चला रहे हैं और जॉर्ज अपनी ट्राइसाइकिल चला रहा है।
ये कितना धीरे चलाता है।
चलो डैडी पिग के पंपकिन की तरफ रेस लगाएं।
अगर हम डैडी के पंपकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टकरा ना जाए। अगर पंपकिन टूट गया तो डैडी बहुत नाराज हो जाएंगे।
चिंता मत करो पेपा, रेस करो। <laughs>
पेपा और उसके दोस्त डैडी पिग के पंपकिन की तरफ रेस लगा रहे हैं।
हे, मेरे पंपकिन का ध्यान रखना।
हुर्रे!
पेपा ध्यान से, डैडी का पंपकिन।
Sorry daddy. देखो जॉर्ज को, वो कितने धीरे चला रहा है। <laughs> जॉर्ज अभी तक बच्चों की साइकिल चलाता है।
तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकिल है पेपा, इसमें भी बैलेंसर लगे हैं।
मैं बिना बैलेंसर के चला सकती हूँ।
मैं, मैं भी।
मैं भी। चलो फिर से पहाड़ी पर चढ़े। तुम आओगी पेपा?
नहीं, मैं यहीं पर रहूंगी। Bye bye bye.
Peppa चाहती है कि उसकी साइकिल में बैलेंसर ना लगे हों।
डैडी, मुझे अपने साइकिल में बैलेंसर नहीं चाहिए।
तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी?
हाँ।
ठीक है पेपा, इसे निकाल देते हैं।
डैडी पिग पेपा की साइकिल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं।
क्या तुम सच में बिना बैलेंसर्स के चला पाओगी?
हाँ।
मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी।
मैं चला सकती हूँ। हाँ हाँ। आ! इसमें हंसने जैसा क्या है?
बिना बैलेंसर के साइकिल चलाना आसान नहीं होता।
मैं तुम्हारी मदद करूं पेपा?
हाँ डैडी, प्लीज।
ठीक है, रेडी स्टडी गो।
छोड़ना मत डैडी।
घबराओ मत, मैं पकड़े हुए हूँ।
काफी अच्छा चला रही हो पेपा।
छोड़ना मत डैडी।
<laughs> बस पैडल चलाती रहो।
पेपा बिना बैलेंसर के साइकिल अपने आप चला रही है।
डैडी, आपने मुझे छोड़ दिया।
<laughs> तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो।
सच में?
तुम सचमुच बहुत अच्छा चलाती हो।
सच में? ओ, मैं चला सकती हूँ। देखो मुझे, देखो मुझे, मैं साइकिल ठीक से चला सकती हूँ। डैनी, सूजी, रिबेका, देखो, मैं बिना बैलेंसर के साइकिल चला सकती हूँ। देखो मुझे।
हुर्रे!
चलो डैडी के पंपकिन की तरफ रेस लगाएंगे।
पेपा, मेरे पंपकिन का ध्यान रखना।
मैं जीत जाऊंगी।
पेपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है। ओह डियर, पेपा ने तो डैडी पिग के पंपकिन की चटनी बना दी।
सॉरी, मैंने आपका पंपकिन तोड़ दिया डैडी।
पंपकिन की चिंता मत करो, जरूरी ये है कि तुम ठीक ठाक हो। आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो।
प्रॉमिस डैडी, जरूर रखूंगी।
गुड। हाँ, तो जब पंपकिन टूट ही गया है तो क्यों ना इसकी पंपकिन पाई बना ली जाए।
मुझे पसंद है पंपकिन पाई।
और क्योंकि डैडी पिग का पंपकिन इतना बड़ा है, इसलिए सबके लिए काफी पंपकिन पाई होगी।
हिकअप्स।
Peppa, George, mummy और डैडी नाश्ता कर रहे हैं। ये एक प्यारा सा सुहाना दिन है। पेपा और जॉर्ज गार्डन में खेलने के लिए जाना चाहते हैं।
मम्मी, क्या हम खेलने के लिए बाहर जाएं?
तुम अपना नाश्ता खत्म करके बाहर खेलने जा सकते हो।
जॉर्ज, अपना जूस इतनी जल्दी मत पियो।
जॉर्ज ने अपना जूस जल्दी से पी लिया और अब उसको हिचकियां लग गई हैं।
क्या अब हम जा सकते हैं मम्मी?
नहीं, जॉर्ज को हिचकी आ रही हैं।
लेकिन जॉर्ज की हिचकियां बंद हो गई मम्मी। हो गई है ना जॉर्ज?
ठीक है, तुम बाहर खेलने जा सकती हो, लेकिन जॉर्ज का ध्यान रखना।
पेपा और जॉर्ज को गार्डन में खेलना पसंद है।
जॉर्ज, मैं बॉल फेंकने वाली हूँ, फिर तुम उसे पकड़ना, ठीक है? जॉर्ज, हिचकियां लेना बंद करो। जॉर्ज, अब तुम बॉल मेरी तरफ फेंको, मैं उसे पकड़ूंगी। जॉर्ज!
ओह डियर, जॉर्ज की हिचकियों से खेल बिगड़ रहा है।
जॉर्ज, मैं जानती हूँ हिचकियां कैसे ठीक करनी है। तुम वैसा करो जैसा मैं कहूँ। <laughs> अपने सिर को खुजाओ और पेट को रगड़ो।
बढ़िया, अब तुम्हारी हिचकियां बंद हो गई।
पेपा ने हिचकियों का जो इलाज किया उसने काम नहीं किया।
जॉर्ज, ये तुमने बिल्कुल गलत किया। मुझे हिचकियां ठीक करने का अच्छा तरीका आता है। पहले एक टांग पर तीन बार ऊपर नीचे कूदो। अब अपना हाथ हिलाओ ऊपर और नीचे और अपनी जीभ बाहर निकालो। और अब अपनी आंखें बंद करो और तेजी से घूमो, सिर्फ तीन बार।
पेपा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया। जॉर्ज को अभी भी हिचकियां आ रही हैं।
मैं जानती हूँ हिचकियों का इलाज। बीमार पिगी को एक शॉक दिया जाना चाहिए। जॉर्ज, मैं तुम्हें डराने वाली हूँ, लेकिन तुम्हें याद रखना ये सिर्फ एक खेल है और इससे तुम्हारी हिचकियां बंद हो जाएंगी। याद रखना, ये सिर्फ डराने का खेल है।
पेपा, तुम्हें जॉर्ज के साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए, ये बहुत छोटा है।
माफ करना मम्मी, मैं जॉर्ज की हिचकियां रोकने की कोशिश कर रही थी।
जॉर्ज की हिचकियां बंद हो गईं। डैडी पिग जूस के दो गिलास लेकर आते हैं।
जॉर्ज, इस तरह पियोगे तो फिर से हिचकियां लग जाएंगी।
मैं उतनी छोटी नहीं हूँ जितना जॉर्ज। मैं अपना जूस बहुत जल्दी पी सकती हूँ। Piggy in the middle.
George garden में अपनी बॉल के साथ खेल रहा है। पेपा भी खेलना चाहती है।
जॉर्ज, ये सही तरीका नहीं है। बॉल इस तरह से पकड़ते हैं, इस तरह नहीं।
<laughs> तुम ऐसा करते हो।
पेपा कितनी शैतान छोटी सी पिग है।
जॉर्ज, कहाँ जा रहे हो? वापस आओ।
लगता है पेपा जॉर्ज को थोड़ा ज्यादा ही परेशान कर रही है।
पेपा, तुम जॉर्ज को परेशान कर रही हो।
ये सच नहीं है मम्मी, मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी।
मैं एक खेल जानती हूँ जिससे जॉर्ज सीखेगा गेंद कैसे पकड़नी है। इसे कहते हैं piggy in the middle. Peppa, तुम बॉल लो और वहां पर खड़ी हो जाओ, और जॉर्ज तुम वहां पर खड़े हो जाओ। बढ़िया, तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ फेंकनी है और मुझे कोशिश करके पकड़ना है। मैं हूँ piggy in the middle.
<laughs> Mummy है पिगी इन the middle. <laughs> पकड़ो जॉर्ज।
ओह, छूट गई।
जॉर्ज ने बॉल पकड़ ली।
हुर्रे! <laughs> शाबाश जॉर्ज, अब तुम पेपा की तरफ बॉल फेंको। ओ, फिर कोशिश करो। ओह, कोशिश करो।
जॉर्ज मम्मी के ऊपर से बॉल नहीं फेंक पा रहा है।
रहने दो जॉर्ज, बॉल मुझे दे दो।
ओ।
क्या बात है जॉर्ज, <laughs> मैं भी ऐसा कर सकती हूँ।
पेपा जॉर्ज की नकल करना चाहती है, लेकिन वो बहुत बड़ी है और फंस जाती है।
<laughs> बॉल मेरे पास है पेपा, अब पिगी बनने की तुम्हारी बारी है। जॉर्ज पकड़ो। हुर्रे!
पकड़ लिया। जॉर्ज, अब तुम बनो पिगी। <laughs> जॉर्ज पकड़ो।
<laughs> बॉल को पकड़ो जॉर्ज।
पकड़ो जॉर्ज।
जॉर्ज पकड़ो।
बॉल यहाँ है जॉर्ज।
ओह डियर, पेपा, तुम्हें जॉर्ज को इस तरह तंग नहीं करना चाहिए।
माफ करना जॉर्ज।
ये शोर कैसा है?
Daddy, George piggy in the middle खेलने के लिए बहुत छोटा है।
मैं जानता हूँ वो काफी बड़ा है।
नहीं, वो नहीं है डैडी, ये देखिए।
इसे पकड़ो जॉर्ज।
हुर्रे!
ये ठीक नहीं है।
हाँ ये ठीक है, मैं सिर्फ जॉर्ज की मदद कर रहा था।
मम्मी, क्या आप मेरी मदद करेंगी?
बिल्कुल करूंगी पेपा।
मेरी तरफ जॉर्ज, पकड़ो जॉर्ज।
पेपा को बॉल पकड़ना पसंद है, जॉर्ज को भी बॉल पकड़ना पसंद है, सबको बॉल पकड़ना पसंद है।
Frogs and worms and butterflies.
Peppa और जॉर्ज गार्डन में ग्रैंडपा की मदद कर रहे हैं।
वाह!
कितनी सुंदर बटरफ्लाई है।
ग्रैंडपा, बटरफ्लाईज को फूल क्यों पसंद है?
उन्हें फूलों से अपना खाना मिलता है।
कैसे?
उनकी बहुत लंबी जीभ होती है।
मुझसे भी लंबी?
<laughs> ओ हाँ, बटरफ्लाई की जीभ तुम्हारी जीभ से भी लंबी होती है। इससे वो फूलों का रस पीती है।
<laughs> वाह!
पेपा, बटरफ्लाई को लगता है कि तुम एक फूल हो।
<laughs> लेकिन मैं फूल नहीं हूँ, मैं Peppa Pig हूँ। <laughs> ये कितनी प्यारी है। मैं एक बटरफ्लाई बनना चाहती हूँ। <laughs>
पेपा बटरफ्लाई बनकर खेल रही है।
मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
जॉर्ज भी खेलना चाहता है।
जॉर्ज, मैं बटरफ्लाई हूँ। तुम कुछ और क्यों नहीं बन जाते? मुझे पता है, तुम रेंगने वाले वर्म बन सकते हो। <laughs> देखो देखो, मैं एक बटरफ्लाई हूँ।
ओह डियर, जॉर्ज वर्म नहीं बनना चाहता, वो बटरफ्लाई बनना चाहता है।
जॉर्ज, जब मैं छोटा पिगी था, मुझे वर्म बनकर खेलना पसंद था। वर्म बनना बहुत आसान है। मैं तुम्हें दिखाता हूं कैसे। पहले तुम्हें जमीन पर लेटना होगा, फिर इस तरह रेंगना होगा। <laughs> मैं एक रेंगने वाला वर्म हूं। <laughs>
जॉर्ज और ग्रैंडपा पिग को रेंगने वाले वर्म्स बनकर बहुत मजा आ रहा है।
<laughs> मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ। देखो देखो, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
हाँ पेपा, तुम एक सुंदर बटरफ्लाई हो।
ग्रैंडपा जॉर्ज अब क्या कर रहे हैं?
हम रेंगने वाले वर्म्स हैं।
मैं भी रेंगने वाला वर्म बनना चाहती हूँ। मैं रेंगने वाली वर्म हूँ।
मैं एक रेंगने वाली वर्म हूँ।
<laughs> मैं हूँ रेंगने वाली वर्म, मैं हूँ रेंगने वाली वर्म। आप कैसे हैं? आप मुझे अच्छे लगते हैं। मैं हूँ रेंगने वाली वर्म।
वो बहुत अच्छा था। अब तुम कौन सा जानवर बनना चाहते हो?
हम्म, मैं नहीं जानती। देखो ग्रैंडपा, यहाँ एक छोटा फ्रॉग है।
आ, तुम फ्रॉग बनकर क्यों नहीं खेलते?
हम्म, फ्रॉग इतने प्यारे नहीं होते जितने बटरफ्लाई, और वो ऐसे नहीं रेंगते जैसे वर्म।
लेकिन फ्रॉग से एक खेल खेलते हैं जो तुम्हें पसंद है।
हम्म, क्या फ्रॉग गुड़ियों का घर खेलते हैं?
हो, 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 प्यारी पेपा, तुम्हारा मनपसंद खेल क्या है?
मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ, फ्रॉग्स को पसंद है मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ जॉर्ज, चलो फ्रॉग बन जाते हैं। मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs> मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs>
फ्रॉगीज को खेलने के लिए एक अच्छा बड़ा मिट्टी का गड्ढा मिल गया। पेपा और जॉर्ज को मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। सबको मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है।
बटरफ्लाईज और वर्म्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मुझे फ्रॉग ज्यादा अच्छे लगते हैं। <laughs> The school fete.
आज स्कूल मेले का दिन है। पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है। ये हैं पेपा के दोस्त Candy Cat, Suzy Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
हेलो दोस्तों।
हेलो।
हेलो।
मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है।
मुझे भी। तुम्हें क्या अच्छा लगता है?
फेस पेंटिंग करना।
गुब्बारे पसंद है।
मुझे सबसे ज्यादा उछलने वाला कासल पसंद है।
मुझे सब कुछ अच्छा लगता है।
हो हो, बहुत अच्छी पसंद है पेपा।
फिर मिलेंगे पेपा।
फिर मिलेंगे।
जॉर्ज, तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है?
डायनासोर।
ओह डियर, मेले में कोई डायनासोर्स नहीं है जॉर्ज।
शायद हम एक डायनासोर गुब्बारा ले सकते हैं।
आपको यकीन है उनके पास डायनासोर गुब्बारे हैं डैडी पिग?
हाँ हाँ जरूर होंगे मम्मी पिग।
क्या पहले मैं और जॉर्ज अपना मुंह पेंट कर ले?
हाँ हाँ क्यों नहीं।
मिस रैबिट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है।
तो ये लो सूजी, अब तुम एक टाइगर जैसी लगती हो।
Thank you miss Rabbit.
<laughs> वाह, मुझे तुम्हारा चेहरा अच्छा लगा सूजी। क्या तुम पुसी कैट हो?
नहीं, मैं टाइगर हूँ।
पेपा, तुम अपना चेहरा पेंट कराना चाहती हो?
हाँ बिल्कुल, मुझे बनना है एक एलिफेंट।
ओह डियर, मैं एलिफेंट्स बनाना नहीं जानती। मैं टाइगर बना सकती हूँ।
ठीक है, टाइगर बना दीजिए।
लो हो गया पेपा, अब तुम एक टाइगर हो।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
जॉर्ज, तुम क्या बनना चाहते हो?
डायनासोर।
एक डायनासोर? आ, उसके बजाय एक टाइगर कैसा रहेगा? मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
मैं भी।
टाइगर्स वुफ वुफ नहीं बोलते।
तुम्हें कैसे पता?
क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लियाँ होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ। कैंडी, क्या तुम हमें सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं? ओके। टाइगर बहुत धीरे धीरे चलते हैं और फिर कूदते हैं। टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं, पर जब टाइगर खुश होते हैं तब वो पर करते हैं पर।
हेलो बच्चों। ओ ये क्या है? तुम सब टाइगर्स हो।
और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं।
<laughs> तुम छोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो?
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, हमें जॉर्ज के लिए एक डायनासोर गुब्बारा ढूंढना है।
तुम सबको गुब्बारे दिलाते हैं। हेलो मैडम गज़ेल, हमें कुछ गुब्बारे चाहिए।
जरूर, मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुब्बारे हैं।
क्या मैं एलिफेंट का गुब्बारा ले सकती हूँ?
ये तुम्हारे लिए पेपा।
मुझे कांगारू चाहिए।
एक लायन वाला।
मुझे मंकी चाहिए।
एक पैरट वाला।
ओह हाँ, मेरे पास ये सब हैं।
और सबसे जरूरी है, हमें एक डायनासोर का गुब्बारा चाहिए जॉर्ज के लिए।
ओह डियर, मेरे पास डायनासोर का कोई गुब्बारा नहीं है।
ओह।
फिक्र मत करो जॉर्ज, मेरे पास एक आइडिया है। क्या हम ये दो लंबे गुब्बारे ले सकते हैं? सब लोग उसको देखो।
डैडी पिग गुब्बारे से क्या कर रहे हैं?
बन गया। क्या कोई बता सकता है ये क्या है?
क्या ये कंगारू है?
हो, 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 नहीं, ये है
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, डायनासोर।
डैडी पिग ने एक डायनासोर गुब्बारा बनाया।
डायनासोर।
अब वो उछलने वाला कासल।
पेपा को उछलने वाले कैसल में उछलना पसंद है। सबको उछलने वाले कैसल पर उछलना पसंद है।
नई गाड़ी।
आज पेपा और उसका परिवार उनकी लाल गाड़ी में घूमने जा रहा है।
क्या हम छत नीचे कर लें?
हाँ प्लीज।
पेपा और जॉर्ज को उनकी गाड़ी पसंद है।
तो क्या सब तैयार हैं?
तैयार।
तो चलो चलें।
मुझे अपनी गाड़ी पसंद है।
और हमारी गाड़ी भी हमें पसंद करती है, है कि नहीं?
ओहो, गाड़ी में कुछ खराबी है शायद।
हम्म,
क्या हुआ डैडी?
मुझे पता नहीं।
चलो इसे दादा डॉग की गराज में ले चलते हैं, वो इसे ठीक कर देंगे।
ये बहुत अच्छा आइडिया है।
दादा डॉग का गराज है, वो गाड़ियां ठीक करते हैं।
ओहो डैडी पिग, आपकी गाड़ी में तो खराबी है। क्या आप इसे ठीक कर सकते हैं दादा डॉग? हाँ, लेकिन इसमें पूरा दिन लग जाएगा।
ओह, हम सब अपनी गाड़ी में घूमने जा रहे थे।
फिक्र मत करो, तुम्हारी गाड़ी ठीक होने तक मेरी गाड़ी ले जाओ। Thank you दादा डॉग। क्या तुम्हें छत नीचे चाहिए?
हाँ प्लीज।
तो मैं बस इस लाल बटन को दबा देता हूँ।
कितनी अच्छी गाड़ी है।
वाह!
तुम्हारे वापस आने तक मैं तुम्हारी गाड़ी ठीक कर दूंगा। Thank you दादा dog. Good bye.
Bye bye.
Good bye.
Peppa और उसके परिवार को नई नीली कार पसंद है।
इस नई गाड़ी में तो बहुत सारे बटन्स हैं।
हरे बटन से क्या होता है डैडी?
चलो देखते हैं।
जादुई खिड़कियाँ।
ओह।
डैडी, जादुई खिड़कियों को नीचे कर दो। नीले बटन से क्या होता है डैडी?
मुझे नहीं पता, चलो देखते हैं।
मुझे ये नई गाड़ी पसंद है, क्या हम इसे रख सकते हैं?
नहीं, हम इसे नहीं रख सकते पेपा, हमने बस ये आज के लिए ली है।
ओह।
ओह नहीं, लगता है बारिश होने वाली है।
हाँ, तो मैं छत ऊपर कर देता हूँ। तो कौन सा बटन कहा था उन्होंने? उप्स, मैं कितना बुद्धू हूँ। <laughs> ये रहा वो बटन।
नई कार ने डैडी पिग पर पानी उछाल दिया।
बुद्धू डैडी, वो गलत बटन है।
तो ये बटन रहेगा। उप्स, ये तो नहीं है, तो ये रहेगा। आ,
डैडी पिग भूल गए हैं कि कौन से बटन से छत ऊपर होती है।
ये गाड़ी शायद मुझे पसंद नहीं करती।
हम लाल बटन दबाकर देखते हैं।
हुर्रे!
<laughs> लेकिन बारिश अब रुक गई।
क्या फिर से छत नीचे कर दे?
क्यों नहीं, लेकिन कौन सा बटन था?
लाल वाला।
लाल वाला।
हुर्रे!
हुर्रे! <laughs>
दादा डॉग ने गाड़ी को ठीक कर दिया।
तुम्हारी गाड़ी ठीक हो गई।
हुर्रे!
Thank you दादा डॉग, ये रहे तुम्हारे पैसे। Thank you daddy pig. Good bye, good bye.
Good bye.
Bye bye.
आ, अच्छा हुआ हमें अपनी कार वापस मिल गई।
मुझे नई गाड़ी अच्छी लगी, लेकिन अपनी गाड़ी ज्यादा अच्छी लगती है।
और मुझे लगता है कि हमारी गाड़ी भी हमें बहुत पसंद करती है, है ना?
<laughs>